तो आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करेंगे Accountancy Class 12th का चैप्टर 10 ऋण पत्रों का निर्गमन की मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के बारे में, जो आपके फाइनल एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यदि आप इस वीडियो को कंप्लीट देख लेते हैं तो आप लोगों को फाइनल की परीक्षा में 10 नंबर यानी 10 मार्क्स गारंटी मिलेंगे। सो आज की इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिए। और ये हम लोगों का चैप्टर 10 है और इससे पहले मैंने चैप्टर 1 से लेकर चैप्टर 9 तक की ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन वाली वीडियो अपलोड कर चुका हूं। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखे हैं तो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर देख लीजिए। या फिर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिए, यानी पूरा देखिए, और पूरा देखने के बाद अंत में यानी लास्ट में आपको इस बॉक्स में एक वीडियो मिलेगी, वो हम लोगों की चैप्टर 9 की वीडियो होगी, तो उसे आप जरूर देखिएगा, लेकिन इस चैप्टर 10 को कंप्लीट देखने के बाद। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन यानी पहला क्वेश्चन, ऋण पत्रों पर देय ब्याज है, interest payable on debentures is. ऋण पत्रों पर देय ब्याज है, interest payable on debentures is. ये क्वेश्चन Bseb यानी bihar board द्वारा 2018 की फाइनल की परीक्षा में पूछा गया था, जो आपके 2021 की इंटर की परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। और इस एक का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा, कंपनी के लाभों के विरुद्ध एक प्रभार, ये charge against profits of the company. ऋण पत्रों पर देय ब्याज है, कंपनी के लाभों के विरुद्ध एक प्रभार, याद रखिएगा। तो एक का सही आंसर ऑप्शन बी। आगे देखिए हम लोगों का दूसरा नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन 2, ऋण पत्रों के निर्गमन से प्राप्त राशि है, amount received from the issue of debentures is. ऋण पत्रों के निर्गमन से प्राप्त राशि है, तो दो का जो सही आंसर होगा ऑप्शन ये पूंजीगत प्राप्तियां, कैपिटल रिसिप्ट्स। याद रखिएगा कि ऋण पत्रों के निर्गमन से प्राप्त राशि है पूंजीगत प्राप्तियां यानी कैपिटल रिसिप्ट्स, तो दो का सही आंसर ऑप्शन ए। ये भी क्वेश्चन Bseb यानी bihar board द्वारा 2018 की इंटर की परीक्षा में पूछा गया था। और नेक्स्ट हम लोगों का तीसरा number question, question number 3, ऋण पत्रों के निर्गमन पर कटौती है, discount on issue of debentures is. ऋण पत्रों के निर्गमन पर कटौती है, ये भी क्वेश्चन Bseb board द्वारा 2018 की इंटर की परीक्षा में पूछा हुआ क्वेश्चन है, जो आपके 2021 की इंटर परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। और इस तीन का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन डी होगा, कृत्रिम संपत्ति यानी फिक्टिटियस एसेट्स। तीन का सही आंसर ऑप्शन डी, कृत्रिम संपत्ति यानी फिक्टिटियस एसेट्स। नेक्स्ट हम लोगों का चौथा number question, question number 4, ऋण पत्रों को डैश पर विमोचित नहीं किया जा सकता, debenters can't be redeemed at, यानी ऋण पत्रों को किस पर विमोचित नहीं किया जा सकता है। तो चार का जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, बट्टा यानी डिस्काउंट पर। याद रखिएगा कि ऋण पत्रों को बट्टा पर यानी डिस्काउंट पर विमोचित नहीं किया जा सकता, इसलिए चार का सही आंसर ऑप्शन बी। और नेक्स्ट हम लोगों का पांच number question, question number 5, company के समापन पर ऋण पत्रों के मूलधन की वापसी की जाती है। One liquidation of a company principal amount of debentures is returned, यानी कंपनी के समापन पर ऋण पत्रों के मूलधन की वापसी की जाती है। तो पांच का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, समता पूंजी से पहले, बिफोर इक्विटी कैपिटल। याद रखिएगा कि कंपनी के समापन पर ऋण पत्रों के मूलधन की वापसी की जाती है समता पूंजी से पहले, बिफोर इक्विटी कैपिटल। तो पाँच का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा। और यहाँ पे हम लोगों का नेक्स्ट छः number question, question number six, ऋण पत्रों के निर्गमन पर दिया जाने वाले बट्टा किस प्रकृति का होता है? Discount on issue of debentures is in the nature of, यानी ऋण पत्रों के निर्गमन पर दिया जाने वाला बट्टा किस प्रकृति का होता है, यानी किस नेचर का होता है? तो छः का जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, पूंजीगत हानि यानी कैपिटल लॉस। किस प्रकृति का? तो पूंजीगत हानि यानी कैपिटल लॉस। तो छः का सही आंसर ऑप्शन बी। और नेक्स्ट हम लोगों का सात number question, question number seven, ये कंपनी के आर्थिक चिट्ठे में ऋण पत्रों के शीर्षक के अंतर्गत दिखाया जाता है। ये कंपनी के आर्थिक चिट्ठे में ऋण पत्रों के शीर्षक के अंतर्गत दिखाया जाता है। In the balance sheet of a company debentures are shown under the head. तो सात का जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, दीर्घकालीन ऋण यानी लॉन्ग टर्म लोन्स। याद रखिएगा कि एक कंपनी के आर्थिक चिट्ठे में ऋण पत्रों के शीर्षक के अंतर्गत किसे दिखाया जाता है? तो दीर्घकालीन ऋण को यानी लॉन्ग टर्म लोन्स को। तो सात का सही आंसर ऑप्शन बी। आगे हम लोगों का आठ number question, question number eight, ऋण पत्र जो कि मात्र सुपुर्द कर देने पर हस्तांतरित हो जाते हैं कहे जाते हैं। Debentures which are transferred by mere delivery are called, यानी ऋण पत्र जो कि मात्र सुपुर्द कर देने पर हस्तांतरित हो जाते हैं वे क्या कहलाते हैं, मतलब उसे क्या कहे जाते हैं। तो आठ का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, वाहक ऋण पत्र यानी बैरियर डिबेंचर्स। क्या कहा जाता है? तो वाहक ऋण पत्र यानी बैरियर डिबेंचर्स। तो आठ का सही आंसर ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम लोगों का नौ number question, question number nine, यदि विक्रेताओं को पाँच लाख की शुद्ध संपत्तियों के प्रतिफल के बदले चार लाख पचास हजार के ऋण पत्र निर्गमित किए जाते हैं तो शेष पचास हजार किस खाते में क्रेडिट किए जाएंगे? If debentures of four lakh fifty thousand are issued for the consideration of net assets of fifty five lakh, balance fifty thousand will be credited to. तो नौ का जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी होगा, पूंजी संचय खाता में, कैपिटल रिजर्व अकाउंट में। किस खाता में क्रेडिट किया जाएगा? तो पूंजी संचय खाता यानी कैपिटल रिजर्व अकाउंट। तो नौ का सही आंसर ऑप्शन डी, याद रखिएगा पूंजी संचय खाता में। और यहाँ पे नेक्स्ट हम लोगों का दस number question, question number ten, bank से लिए गए ऋण के लिए ऋण पत्रों को सहायक प्रतिभूति के रूप में निर्गमन किए जाने पर किस खाते को डेबिट किया जाएगा? In case of issue of debentures as a collateral security for loan from the bank, which account will be debited? यानी बैंक से लिए गए ऋण के लिए ऋण पत्रों को सहायक प्रतिभूति के रूप में निर्गमन किए जाने पर किस खाते को डेबिट किया जाएगा? तो दस का जो सही आंसर होगा हाँ तो 10 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, ऋण पत्र उचंती खाता, डिबेंचर सस्पेंस अकाउंट। क्या हो जाएगा? तो ऋण पत्र उचंती खाता यानी डिबेंचर सस्पेंस अकाउंट। तो 10 का सही आंसर ऑप्शन डी। और नेक्स्ट हम लोगों का 11 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11, शून्य कूपन बॉन्ड निर्गमित किए जाते हैं। Zero coupon bonds are issue, यानी शून्य कूपन बॉन्ड जो है वो निर्गमित किए जाते हैं। तो 11 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, बिना पूर्व निर्धारित ब्याज दर पर, without specified rate of interest. याद रखिएगा कि शून्य कूपन बॉन्ड निर्गमित किए जाते हैं बिना पूर्व निर्धारित ब्याज दर पर, without specified rate of interest. तो 11 का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा। और यहाँ पे हम लोगों का 12 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12, ऋण पत्र प्रायः कंपनी की संपत्तियों पर डैश है। Debentures are usually dash a company's assets. ऋण पत्र प्रायः कंपनी की संपत्तियों पर क्या है? तो 12 का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन ए होगा, रक्षित होते हैं यानी सिक्योर्ड। याद रखिएगा कि ऋण पत्र प्रायः कंपनी की संपत्तियों पर रक्षित होते हैं, सिक्योर्ड होते हैं। तो 12 का सही आंसर ऑप्शन ए। यहाँ पे हम लोगों का तेरह number question, question number thirteen, ऋण पत्रधारी को मिलता है, डिबेंचर्स होल्डर रिसीव्स, यानी ऋण पत्रधारी को क्या मिलता है? तो तेरह का जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, ब्याज यानी इंटरेस्ट। याद रखिएगा कि ऋण पत्रधारी को ब्याज मिलता है, इंटरेस्ट मिलता है। तो तेरह का सही आंसर ऑप्शन बी। और ये क्वेश्चन देख सकते हैं Bseb यानी bihar board द्वारा 2017 की इंटर की फाइनल परीक्षा में पूछा गया था, जो आपके 2021 की इंटर की परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वही सब क्वेश्चन पूछा जाता है जो कि पहले पूछा जा चुका है, मतलब कि क्वेश्चन बार बार रिपीट होते रहता है। और आगे हम लोगों का फोर्टीन यानी चौदह नंबर क्वेश्चन, जब ऋण पत्रों को सहायक प्रतिभूति के रूप में जारी किया जाता है तो कौन सी प्रविष्टि करनी पड़ती है? When debentures are issued as collateral security which entry has to be passed. यानी जब ऋण पत्रों को सहायक प्रतिभूति के रूप में जारी किया जाता है तो कौन सी प्रविष्टि करनी पड़ती है? तो इस 14 का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा, ए अथवा बी, अर्थात debenture suspense account debit to debentures और कोई प्रविष्टि नहीं की जाती है, no entry has to be made, ये दोनों हो सकता है। तो 14 का जो सही आंसर आपको टिक करना होगा वो सी नंबर पे टिक करना होगा, यानी 14 का सही आंसर ऑप्शन सी, ए अथवा बी दोनों। और नेक्स्ट हम लोगों का 15 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, ऋण पत्रों के निर्गमन पर हानि को सामान्यतः डैश में अपलिखित किया जाता है। Loss on issue of debentures is generally written off in, यानी ऋण पत्रों के निर्गमन पर हानि को सामान्यतः किस में अपलिखित किया जाता है? तो 15 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, शोधन की अवधि तक, over the period of redemption, over the period of redemption, यानी 15 का सही आंसर ऑप्शन डी, शोधन की अवधि तक, over the period of redemption. चलिए आगे देखते हैं।
और नेक्स्ट हम लोगों का 16 नंबर क्वेश्चन, ऋण पत्रधारी प्राप्त करता है, डिबेंचर होल्डर्स गेट, यानी ऋण पत्रधारी क्या प्राप्त करता है? तो 16 का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा, ब्याज यानी इंटरेस्ट। याद रखिएगा कि ऋण पत्रधारी हमेशा ब्याज प्राप्त करेगा, इंटरेस्ट प्राप्त करेगा। तो 16 का सही आंसर होगा ऑप्शन सी, ब्याज यानी इंटरेस्ट। और नेक्स्ट हम लोगों का 17 नंबर क्वेश्चन, एफ लिमिटेड ने 4 लाख मूल्य की मशीन खरीदी, प्रतिफल का भुगतान प्रत्येक 100 वाले 10% ऋण पत्र 20% की कटौती पर निर्गमन द्वारा किया गया, ऋण पत्र खाता को डेबिट किया जाएगा। तो इस 17 का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा, कितना से डेबिट किया जाएगा? तो 5 लाख से। तो 17 का सही आंसर होगा ऑप्शन बी यानी 5 लाख अर्थात 5 लाख। चलिए आगे देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का 18 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, जिन ऋण पत्रों के धारकों को यह अधिकार होता है कि वे चाहे तो एक निश्चित समय के बाद अपने ऋण पत्रों को निर्धारित शर्तों के अनुसार अंशों में परिवर्तित कर सकते हैं, ऐसे ऋण पत्रों को कहते हैं। The holders of debentures who have the right to convert their debentures into share after a specified period as per the terms at their option, such debentures are called. यानी जिन ऋण पत्रों के धारकों को यह अधिकार होता है कि वे चाहे तो एक निश्चित समय के बाद अपने ऋण पत्रों को निर्धारित शर्तों के अनुसार अंशों में परिवर्तित कर सकते हैं, ऐसे ऋण पत्रों को क्या कहा जाता है? तो इस 18 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, परिवर्तनशील क्या ऋण पत्र, यानी परिवर्तनशील ऋण पत्र, कन्वर्टिबल डिबेंचर्स क्या कहा जाता है? तो परिवर्तनशील ऋण पत्र, यानी 18 का सही आंसर ऑप्शन सी। आगे देख सकते हैं हम लोगों का 19 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, जिन ऋण पत्रों के मूलधन का भुगतान कंपनी के जीवन काल में नहीं होता बल्कि कंपनी के समापन पर ही होता है, ऐसे ऋण पत्रों को कहते हैं। The debentures whose principal amount is not repayable by the company during its life time but the payment is made only at the time of liquidation of the company, such debentures are called. तो 19 का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा, अशोध्य ऋण पत्र यानी इररिडीमेबल डिबेंचर्स। क्या हो जाएगा? तो इररिडीमेबल डिबेंचर्स, अशोध्य ऋण पत्र, यानी 19 का सही आंसर ऑप्शन सी। और नेक्स्ट हम लोगों का 20 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, ऋण पत्रधारी होते हैं, debentures holders are, debenture holder are यानी ऋण पत्रधारी होते हैं, डिबेंचर होल्डर्स आर. तो 20 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, कंपनी के लेनदार यानी क्रेडिटर्स ऑफ the company. ऋण पत्रधारी कौन होते हैं? तो कंपनी के लेनदार, जो कंपनी के लेनदार यानी क्रेडिटर्स होते हैं उसे ऋण पत्रधारी कहा जाता है। तो 20 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी। देख सकते हैं ये क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये क्वेश्चन Bseb यानी bihar board द्वारा 2011 एवं 2016 की इंटर की परीक्षा में पूछा गया था, जो कि रिपीटेड क्वेश्चन है और आपके 2021 के इंटर की फाइनल परीक्षा के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो ऋण पत्रधारी होते हैं कंपनी के लेनदार, क्रेडिटर्स ऑफ द कंपनी। तो 20 का सही आंसर ऑप्शन सी।
आगे हम लोगों का 21 नंबर क्वेश्चन, ऋण पत्र है डिवेंचर्स is a, ऋण पत्र है डिवेंचर is a, ये भी क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है। तो इस 21 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए, ऋण का प्रमाण पत्र लोन सर्टिफिकेट। ऋण पत्र क्या है? तो ऋण का प्रमाण पत्र लोन सर्टिफिकेट। तो 21 का सही आंसर ऑप्शन ए। आगे हम लोगों का 22 number question, question number 22, company के लिए ऋण पत्र के निर्गमन पर कटौती है। For a company discount on issue of debentures is, यानी कंपनी के लिए ऋण पत्रों के निर्गमन पर कटौती जो होता है वो क्या है? तो 22 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन ये पूंजीगत हानि यानी कैपिटल लॉस। कंपनी के लिए ऋण पत्रों के निर्गमन पर कटौती पूंजीगत हानि यानी कैपिटल लॉस है। तो 22 का सही आंसर ऑप्शन ए। आगे हम लोगों का तेईस नंबर क्वेश्चन, ऋण पत्र आवेदन पत्र खाता किस प्रकृति का होता है? Debentures application amount is in the nature of, यानी ऋण पत्र आवेदन पत्र खाता किस प्रकृति का होता है? तो तेईस का जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी व्यक्तिगत खाता यानी पर्सनल अकाउंट। किस प्रकृति का? तो व्यक्तिगत खाता यानी पर्सनल अकाउंट। तो तेईस का सही आंसर ऑप्शन बी। आगे हम लोगों का 24 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24, ऋण पत्रों के निर्गमन पर हानि को डैश के रूप में लिखा जाता है। Loss on issue of debentures is recorded as, यानी ऋण पत्रों के निर्गमन पर हानि को किसके रूप में लिखा जाता है? इस खाली जगह को भरना होगा। तो इस 24 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी विविध व्यय यानी मिसलेनियस एक्सपेंडिचर। ऋण पत्रों के निर्गमन पर हानि को विविध व्यय यानी मिसलेनियस एक्सपेंडिचर के रूप में लिखा जाता है। तो 24 का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन डी होगा। आगे देखते हैं और नेक्स्ट हम लोगों का 25 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25, ऋण पत्र का प्रतिफल है। कंसिडरेशन ऑफ डिवेंचर is, ऋण पत्र का प्रतिफल है कंसिडरेशन ऑफ डिवेंचर is. तो 25 का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा ब्याज यानी इंटरेस्ट। आगे देखिए हम लोगों का 26 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26, निम्न में से कौन असत्य है? Which of the following is false, यानी निम्न में से कौन असत्य यानी गलत है। तो इस 26 का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा, कंपनी मत अधिकार के साथ ऋण पत्र जारी कर सकती है। ये company can issue debentures with voting rights, ये जो है असत्य है। तो इस 26 का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा। आगे हम लोगों का 27 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27, ऋण पत्र शोधन प्रीमियम खाता है। Premium on redemption of debenture account is, यानी ऋण पत्र शोधन प्रीमियम खाता है। तो इस 27 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी दायित्व यानी लायबिलिटी। किस टाइप का खाता है, किस प्रकार का खाता है, तो दायित्व यानी लायबिलिटी। तो 27 का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा, दायित्व यानी लायबिलिटी। आगे हम लोगों का 28 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28, एक कंपनी ने एक लाख बारह परसेंट ऋण पत्रों को प्रत्येक एक सौ के रूप में निर्गमित किया, ऋण पत्रों पर ब्याज की राशि होगी। ये company issued one lakh twelve percent debentures of Rupees hundred each, the amount of interest on debentures will be. तो इस 28 का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा, कितना हो जाएगा तो 12 लाख यानी 12 लाख। चलिए आगे देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का 29 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29, सहायक प्रतिभूति है, एक कोलेटरल सिक्योरिटी is a सहायक प्रतिभूति है। तो इस 29 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, सहायक प्रतिभूति, सब्सिडरी सिक्योरिटी, सहायक प्रतिभूति है, सहायक प्रतिभूति यानी 29 का सही आंसर ऑप्शन बी। नेक्स्ट हम लोगों का 30 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30, ऋण पत्र प्रीमियम डैश के लिए प्रयोग किया जा सकता है। Debenture premium can be used to, यानी ऋण पत्र प्रीमियम जो है वो किसके लिए प्रयोग यानी उपयोग किया जा सकता है। तो इस 30 का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन डी होगा, उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ the above, अर्थात अंशों या ऋण पत्रों के निर्गमन पर बट्टे के अपलेखन, write off the discount on issue of shares और डिवेंचर्स, दूसरा अंशों या ऋण पत्रों के शोधन पर प्रीमियम के अपलेखन, write off the premium on redemption of share और डिवेंचर्स, और पूंजीगत हानि के अपलेखन, राइट ऑफ कैपिटल लॉस, ये तीनों। तो इस तीस का जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी यानी उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ the above. आगे हम लोगों का इकतीस number question, question number thirty one, ऋण पत्र भाग होता है, debentures is the part of, ऋण पत्र भाग होता है, debenture is the part of. तो इकतीस का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा, दीर्घकालीन उधार, लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स। याद रखिएगा कि ऋण पत्र भाग होता है दीर्घकालीन उधार का, लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स का। तो इकतीस का सही आंसर ऑप्शन बी। आगे हम लोगों का बत्तीस number question, question number thirty two, ऋण पत्रों के शोधन पर प्रीमियम खाता है, premium on redemption of debentures account is, यानी ऋण पत्रों के शोधन पर प्रीमियम खाता है। तो बत्तीस का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा, एक व्यक्तिगत खाता, ए पर्सनल अकाउंट। याद रखिएगा कि ऋण पत्रों के शोधन पर प्रीमियम खाता है एक व्यक्तिगत खाता, ए पर्सनल अकाउंट। तो बत्तीस का सही आंसर ऑप्शन सी। आगे हम लोगों का तैंतीस number question, question number thirty three, ऋण पत्र निर्गमन हानि खाता दिखाया जाता है, loss on issue of debentures is shown in, यानी ऋण पत्र निर्गमन हानि खाता किस पर दिखाया जाता है। तो इस तैंतीस का जो सही आंसर होगा, हाँ तो तैंतीस का जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए, प्रतिभूति प्रीमियम संचय में से घटाया जाता है, deducted from securities premium reserve, यानी इस तैंतीस का सही आंसर ऑप्शन ए। आगे हम लोगों का चौंतीस number question, question number thirty four, परिवर्तनीय ऋण पत्र को छूट पर जारी नहीं किया जा सकता यदि convertible debentures can not be issued at a discount if, यानी परिवर्तनीय ऋण पत्र को छूट पर जारी नहीं किया जा सकता है यदि, तो चौंतीस का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन ए होगा, यदि ये तुरंत परिवर्तनीय होते हैं, they are to be immediately converted. तो इस चौंतीस का सही आंसर ऑप्शन ए। नेक्स्ट हम लोगों का पैंतीस number question, question number thirty five, ऋण पत्रधारियों को कंपनी का डैश कहा जाता है। Debentures holders are called dash of the company. ऋण पत्रधारियों को कंपनी का डैश यानी कंपनियों का क्या कहा जाता है? लेनदार, क्रेडिटर्स, देनदार, डेटर्स, स्वामी, ओनर्स और बैंकर यानी बैंकर। तो फ्रेंड्स इस 35 यानी 35 नंबर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को करना है। अगर आप लोगों को इसका आंसर पता हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें, और आंसर ना पता हो फिर भी कमेंट करें, मैं आप लोगों को आंसर कर दूंगा। सो इस 35 यानी 35 का जो सही आंसर होगा उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट हम लोगों का 36 नंबर क्वेश्चन, साधारणतया ऋण पत्र होते हैं, साधारणतया ऋण पत्र होते हैं, जनरली डिबेंचर्स are. तो इस 36 का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन ए होगा, सुरक्षित यानी सिक्योर्ड। याद रखिएगा साधारणतया ऋण पत्र होते हैं सुरक्षित यानी सिक्योर्ड। तो 36 का सही आंसर ऑप्शन ए। नेक्स्ट हम लोगों का सैंतीस number question, question number thirty seven, ऋण पत्रों पर ब्याज की दर होती है, rate of interest on debentures is, यानी ऋण पत्रों पर ब्याज की दर होती है। तो सैंतीस का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा, निश्चित दर यानी फिक्स्ड रेट। याद रखिएगा कि ऋण पत्रों पर ब्याज की दर होती है, फिक्स होती है, निश्चित होती है। तो सैंतीस का सही आंसर ऑप्शन सी, निश्चित दर यानी फिक्स्ड रेट। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट हम लोगों का अड़तीस नंबर क्वेश्चन, ऋण पत्र प्रतिनिधित्व करता है, डिबेंचर्स रिप्रेजेंट यानी ऋण पत्र प्रतिनिधित्व करता है। तो अड़तीस का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, व्यवसाय का दीर्घकालिक ऋण, long term debt of the business. ऋण पत्र प्रतिनिधित्व करता है व्यवसाय का दीर्घकालिक ऋण का। तो अड़तीस का सही आंसर ऑप्शन सी। आगे हम लोगों का उनचालीस number question, question number thirty nine, ऋण पत्रों के निर्गमन पर कटौती को अपलिखित किया जाना चाहिए, discount on issue of debenture should be written off. तो उनचालीस का जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, उपर्युक्त क्रम में ऋण पत्रों की अवधि में, in the above order over the period of debentures. तो उनचालीस का सही आंसर ऑप्शन डी। आगे हम लोगों का चालीस number question, question number forty, ऋण पत्रों पर कटौती के शेष को आर्थिक चिट्ठे में दिखाया जाता है, the balance of discount on debentures is shown in the balance sheet of, यानी ऋण पत्रों पर कटौती के शेष को आर्थिक चिट्ठे में दिखाया जाता है। तो 40 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए, संपत्ति पक्ष में यानी एसेट साइड में। किसमें? तो संपत्ति पक्ष में यानी एसेट साइड में। तो 40 का सही आंसर ऑप्शन ए। आगे हम लोगों का इकतालीस number question, question number 41, ऋण पत्रों पर ब्याज होता है, डिबेंचर्स कैरिज इंटरेस्ट एट, यानी ऋण पत्रों पर ब्याज होता है। ये क्वेश्चन देख सकते हैं Bseb द्वारा 2018 की 2013 की इंटर की परीक्षा में पूछा गया था, जो आपके 2021 के फाइनल एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे इसका आंसर देख लीजिए, इस 41 का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा, निश्चित दर यानी फिक्स्ड रेट। क्या होगा? तो निश्चित दर होगा यानी फिक्स्ड रेट होगा। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी।
नेक्स्ट हम लोगों का बयालीस नंबर क्वेश्चन, ऋण पत्रों के निर्गमन पर अधिलाभों को आर्थिक चिट्ठे में दिखाया जाता है। Premium on issue of debentures is shown in the balance sheet on, यानी ऋण पत्रों के निर्गमन पर अधिलाभों को आर्थिक चिट्ठे में दिखाया जाता है। तो बयालीस का जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, दायित्व पक्ष में यानी लायबिलिटीज साइड में। किस पक्ष में? तो दायित्व पक्ष में यानी लायबिलिटीज साइड में। तो बयालीस का सही आंसर ऑप्शन बी। आगे हम लोगों का तैंतालीस number question, question number forty three, company के लिए अधिमूल्य पर ऋण पत्रों का निर्गमन है। कंपनी के लिए अधिमूल्य पर ऋण पत्रों का निर्गमन है। Premium on issue of debentures is a dash for company. तो इस तैंतालीस का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, पूंजीगत लाभ यानी कैपिटल गेन। कंपनी के लिए अधिमूल्य पर ऋण पत्रों का निर्गमन है, पूंजीगत लाभ यानी कैपिटल गेन। तो तैंतालीस का सही आंसर ऑप्शन सी। तो फ्रेंड्स इस तैंतालीस यानी थर्टी थ्री ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से आपको कितने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर पता था, प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। और सभी पता था तो बहुत ही अच्छी बात है, कॉन्ग्रेचुलेशन। और नहीं पता था तो फिर से आप वीडियो को देख के याद कर लीजिए। और।